हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush और बात करेंगे दोस्तों इस Video में मार्केट्स के ऊपर। और आज जो इम्पोर्टेंट देखिए खबर निकल कर आई है SBI के ऊपर, जिस तरीके से देखिए सुप्रीम कोर्ट ने SBI की प्ली को ठुकरा दिया जो टाइम एक्सटेंशन मांग रहे थे वो ELECTORAL BONDS पे, तो उसके बारे में बात करेंगे। क्योंकि क्या आज मार्केट के गिरने का कोरिलेशन था, क्योंकि जैसे ही देखिए हम कह सकते हैं यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा वो कहा गया, उसके बाद अगर आप लगातार देखेंगे तो मार्केट्स में कोई रिकवरी हमको देखने को नहीं मिली, बल्कि बाजार आज दिन के निचले स्तर पर हमको बंद होते हुए देखने को मिले। आज दोस्तों Nifty का जो लो था वो करीबन 22,307 का था एंड 22,332 पे 22,332 पर दोस्तों आज हमको Nifty की क्लोजिंग देखने को मिली है। सो, अगर Nifty 22,332 पर क्लोज हो रहा है एंड 22,307 का आज का लो है तो नो डाउट मार्केट्स में आज प्रेशर तो था। अगर मैं बात करता हूँ स्पेसिफिकली बैंक Nifty की, जो सबसे इंपॉर्टेंट है, वहाँ पर आज खासा प्रेशर बनता हुआ देखने को मिला है। मोर देन 1% का करेक्शन हम कह सकते हैं आज यहाँ पर। करेक्शन इन द सेंस की देखिए गिरावट जो हमको देखने को मिली है करीबन 507.95 पॉइंट्स की, 1% से ज़्यादा बैंक Nifty गिरा है। करीबन आज बैंक Nifty का लो था 47,230 का, ज़रूर हम कह सकते हैं 47,230 के नीचे नहीं गया और उसके बाद एक कोशिश थी कि एक रेंज में कंसोलिडेशन थोड़ा सा हमको देखने को मिले, बट ज़रूर आज भी हमको गिरावट तो देखने को मिली है। और गिरावट का कारण क्या था, राइट? सबसे इंपॉर्टेंट बात तो यही है कि दोस्तों आज बैंक Nifty गिरा क्यों है, क्योंकि HDFC bank के ऊपर भी एक नेगेटिव रिपोर्ट निकल कर आई और SBI के ऊपर भी एक नेगेटिव रिपोर्ट निकल के आई। नेगेटिव नेगेटिव जो रिपोर्ट थी वो यही थी कि अब ज़्यादा उनको स्कोप, स्कोप नहीं लगता है कि यहाँ से शेयर्स आपको बढ़ते हुए नजर आ सकते हैं। लेकिन जो आज एक इंपॉर्टेंट इवेंट होने वाला था वो यही था कि जो SBI ने दोस्तों एक्सटेंशन मांगा था सुप्रीम कोर्ट से कि क्या SBI को सुप्रीम कोर्ट एक्सटेंशन देगा, और जो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दिया, दे-, देखा जाए तो बहुत ज़्यादा चौंकाने वाला नहीं था, बट ज़रूर दोस्तों ये इंपॉर्टेंट, अ, यहाँ पर हम कह सकते हैं जो डिसीजन था वो निकल कर आया। अब देख सकते हैं electoral bond case, SBI share price sees major dip after Supreme Court raps bank, no doubt. देखिए ज़रूर ये हम कह सकते हैं कि जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने पहले भी कहा था कि आपको सारी इन्फॉर्मेशन देनी पड़ेगी, कौन है, अ, जो ELECTORAL BOND में कौन सी पार्टी को पैसा दे रहा है, ये ज़रूर दोस्तों पहले भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा था। लेकिन ये अपने आप में देखिए चौंकाने वाली बात है कि आज SBI ने, अ, मतलब SBI ने पहले कहा कि हमको और ज़्यादा टाइम चाहिए, और जो टाइम मांगा गया था वो बेसिकली 30 जून तक का मांगा गया था कि जब इलेक्शंस ख़त्म हो जाए उसके बाद जाकर वो नाम जो है वो दे देंगे। और ये देखिए वैसे भी, अ, सुप्रीम कोर्ट नहीं तय, अ, सुप्रीम कोर्ट का इसके ऊपर जो फैसला था, जैसा मैंने कहा कि ऐसा नहीं था कि बहुत ज़्यादा देखिए चौंकाने वाला था, बिकॉज सुप्रीम कोर्ट ने पहले भी कहा था कि उनको पारदर्शिता चाहिए, पारदर्शिता चाहिए इलेक्शंस के अंदर और ELECTORAL BONDS के अंदर भी। देखिए सिंपल सी बात है कि कौन सी पार्टी के पास कौन सा पैसा जा रहा है, किसका पैसा जा रहा है, ये पता होना चाहिए, राइट। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात थी।
ये बात ज़रूर है कि दोस्तों ये जो गिरावट है ये सिर्फ हम आज के फैसले से कोरिलेट नहीं कर सकते हैं। ग्लोबल क्यूज भी काफ़ी वीक थे, उसको भी देखिए कोई डिनाई नहीं कर सकता है, पर ज़रूर जो एडिशन है वो आज सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट भी हमको देखने को मिली है। यहाँ पे देख सकते हैं Supreme Court verdict but also due to the weak sentiment in the Indian stock market, ये बेसिकली हम कह सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो एक्सपर्ट्स है वो क्या सजेस्ट कर रहे हैं कि जो SBI के अंदर हमको गिरावट देखने को मिली है, उसका कोई बहुत बड़ा असर तो देखने को नहीं मिलेगा, should not have a lasting impact on the PSU banking sector and should be reviewed as an opportunity for medium and long term investors, कि ये जो गिरावट है ये खरीदारी का अवसर जो है वो हो सकता है। बट इस पर देखिए ज़रूरी है समझना कि आज सुप्रीम कोर्ट ने SBI पे कहा क्या। उन्होंने ये साफ साफ कहा कि submission of S I S B I in applications indicates that the information sought is already available. मतलब जो सबमिशन किया गया SBI के द्वारा ये ये दिखाता है कि इनके पास जानकारी पूरी है, अवेलेबल है, और जो एप्लीकेशन है जो SBI चाह रहा है कि वो टाइम एक्सटेंशन उनको चाहिए उसको डिसमिस किया जाता है। और SBI को डायरेक्ट किया गया है यानी कल 12 मार्च 2024 को उनको बताना पड़ेगा कि कौन-कौन से वो नाम है जिनके द्वारा देखिए पैसा जो है वो डाला गया है, और उसके बाद वो जो इन्फॉर्मेशन है वो इलेक्शन कमीशन भी पब्लिश करेगा अराउंड फिफ्टींथ मार्च तक। तो ये बात जरूरी है कि दोस्तों ये हमको पता चल जाएगा कि कौन सी पार्टी को किसके द्वारा पैसा दिया गया है। अब ये देखिए सबको पता है कि ऐसा नहीं कि सिर्फ एक स्पेसिफिक पार्टी बीजेपी को यहाँ पर शेयर गया है, नहीं, बीजेपी बीजेपी के पास हम कह सकते हैं कि देखिए लायन शेयर है, इसमें कोई डाउट नहीं है। सबसे बड़ा शेयर जो है वो बीजेपी के पास है, देन कांग्रेस है, then TMC, A I D M K, जो डी एम के है, ये जो पार्टीज है उन सब के पास भी है। बट ओवरऑल ये ज़रूर है कि देखिए जिसके पास भी लायन शेयर रहता है और जिसकी देखिए सत्ता रहती है उसके ऊपर सवाल उठते उठने स्वाभाविक सी बात है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, राइट। तो मेजर देखिए यहाँ पर हम कह सकते हैं दिक्कत है वो यही है कि अगर कल SBI यहाँ पर आ, सारी जानकारी साझा नहीं करता, वैसे तो देखिए SBI के पास अब कोई बचा नहीं है, उनको जानकारी देनी पड़ेगी, लेकिन अगर दोस्तों यहाँ पे SBI जानकारी नहीं देता है तो कोर्ट ने कहा है कि वो विलफुल डिसोबीडियंस यानी जानबूझकर जो सुप्रीम कोर्ट है उनके आदेश की अवमानना की गई है, उसका जो ओरल सुप्रीम कोर्ट है फिर एक्शन लेता हुआ नजर आएगा, ये हम कह सकते हैं, राइट। तो ये एक सबसे बड़ी दिक्कत वाली बात है कि बस SBI सही टाइम पर जो कल सारी इन्फॉर्मेशन मांगी उसको पे कर दे, अदरवाइज इसका इम्पैक्ट किस तरीके से स्टॉक पे देखने को मिलेगा ये कोई बता नहीं सकता है, राइट। इसीलिए दोस्तों आज SBI को अगर आप देखेंगे तो गिरावट हमको अच्छी खासी देखने को मिली, क्लोज टू 1.79% शेयर जो है वो गिरता हुआ नजर आया। और स्टॉक में कोई रिकवरी हमने आज यहाँ पर देखी नहीं, ज़रूर ऐसा भी नहीं कि देखिए स्टॉक में बहुत बड़ा प्रेशर था, 1-2% गिर जाते हैं बहुत बार शेयर, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। बट ये भी है कि देखिए कोई रिकवरी हमको देखने को नहीं मिली। मेरे हिसाब से कल जब इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी उसके बाद होता है कि आपको यहाँ पर तेज़ी देखने को मिले। डेफिनेटली मार्केट का सेंटिमेंट जैसा मैंने कहा आज पुअर था, बाजार गिरावट के साथ ही कारोबार कर रहे थे तो उसका भी और यहाँ पर एडिशन हो गया। लेकिन हाँ ज़रूर इसके अलावा कौन कौन सी इंपॉर्टेंट बातें हैं जिसके कारण मार्केट गिर रहा है।
जो हम कह सकते हैं खराब यहाँ पे आज संकेत थे, उसके पीछे का कारण क्या है? सबसे इंपॉर्टेंट तो ये भी है, क्योंकि एक तो हमने समझ लिया जो कारण था, लेकिन सेकंड जो और जो बहुत इंपॉर्टेंट कारण है वो यही है, वो यही है कि रेट कट कब होंगे। देखिए बहुत ज़रूरी बात है कि अभी डेटा आने वाला है सीपीआई इन्फ्लेशन का। किस किस के सीपीआई इन्फ्लेशन के डेटा आने वाले हैं? यूएस के सीपीआई इन्फ्लेशन के डेटा आने वाले हैं और हमारे भी इन्फ्लेशन के डेटा आने वाले हैं। तो इस बात का ध्यान रखिएगा, जो सीपीआई का डेटा निकल कर आएगा वो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। वो ये बताएगा कि किस तरीके से दोस्तों यहाँ पर जो रेट कट है वो आगे होने वाले हैं। बिकॉज अगर देखिए इन्फ्लेशन में नंबर्स इधर इधर हुए तो ये एक और ख़राब संकेत हो सकता है मार्केट के लिए। बट अगर दोस्तों इन्फ्लेशन के आंकड़े सही रहते हैं तो ये हो सकता है कि बहुत जल्द हमको रेट कट की अनाउंसमेंट देखने को मिले। इस बार दोस्तों जो अभी हाल फिलहाल में जो आंकड़े निकल कर आए थे, जो यूएस नॉन फार्म पेरोल के थे डेटा, वो भी क्वेश्चन बताया था कि जो इन्फ्लेशन डेटा रिलीज़ होने वाले हैं और रिलीज़ कब होने वाले हैं, कल याद रखिएगा रिलीज़ होने वाले हैं। तो उसके ऊपर इन्वेस्टर सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर ध्यान है। दूसरी बात गोल्ड प्राइसेस, लगातार दोस्तों गोल्ड जो है वो बढ़ता हुआ नजर आ रहा है और हम कह सकते हैं यहाँ पर एक बात ध्यान रखिएगा, कभी भी ऐसा नहीं होता कि लगातार हर एसेट क्लास बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। अभी क्या हो रहा है, हर एसेट क्लास बढ़ रहा है, गोल्ड भी बढ़ रहा है, इक्विटी भी बढ़ रहा है, बिटकॉइन भी बढ़ रहा है, सब में हमको तेज़ी देखने को मिल रही है। तो ये बहुत कम बार होता है कि देखिए हर एक एसेट क्लास एक साथ बढ़ता हुआ नजर आए, ऐसा ज़्यादातर देखा नहीं गया। अब यहाँ पे क्या है, देखिए साफ बात, जो फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट है गोल्ड प्राइसेस के वो ऑलमोस्ट 73 से six, seventy three to sixty six thousand ninety six पर 10 ग्राम्स जो थे वो ट्रेड करते हुए नजर आए। तो ये भी दिखाता है कि यहाँ पर जो ब्रॉडर मार्केट है वो अभी भी बड़ी अंडर वैल्यूएशन देखने को मिल रहा है ड्यू टू वैल्यूएशन कंसर्न्स। लेकिन इन्वेस्टर्स यहाँ पे रीबैलेंसिंग कर रहे हैं उनके पोर्टफोलियोज को और ऐड कर रहे हैं सेफर बिट्स, जैसे यहाँ पर गोल्ड है, राइट। तो इक्विटी से पैसा निकाल कर लोग गोल्ड में पैसा डालने की कोशिश कर रहे हैं। और ये होता कब है, जब ये प्रिडिक्शन लगाया जाता है कि जो मार्केट्स है वहाँ पर हमको या तो करेक्शन देखने को मिलने वाला है या तो गिरावट देखने को मिलने वाली है, उस प्रकार की एक्सपेक्टेशन से पहले ऐसा सब कुछ किया जाता है। तो ये ज़रूर देखिए इंटरेस्टिंग सी चीज़ें हो रही है मार्केट्स के अंदर जो अपने आप में देखिए ज़्यादातर होती नहीं है। बाकी ज़रूर देखिए बात समझना आज H D F C bank पे भी ज़रूरी है, बिकॉज आज one point three two percent stock यहाँ पर गिरता हुआ नजर आया, करीबन one thousand four hundred twenty seven पर क्लोजिंग देखने को मिली है। नाइनटीन रुपीज़ आज H D F C bank गिरता हुआ नजर आया। और क्यों गिरा है आज? बिकॉज आज सी एल एस ए ने दोस्तों यहाँ पर हम कह सकते हैं डाउनग्रेड किया है स्टॉक को to outperform from buy and slash the target price. जो दो हज़ार पचास रुपये का टारगेट प्राइस दिया गया था अब उसको काट के सोलह सौ पचास रुपये कर दिया गया है। इसका मतलब ये है कि डेफिनेटली दोस्तों यहाँ पर जो बैंकिंग में भी अंडर परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है, और स्पेसिफिकली H D F C bank जिस तरीके से अंडर परफॉर्म कर रहा है, अभी भी देखिए ब्रोकरेजेस खासा खुश नहीं है इस कंपनी से, राइट। जो लगातार हमको डाउनग्रेड देखने को मिल रहा है उसके पीछे का रीज़न है वो है deposit mobilisation and margin recovery. ये एक प्रॉब्लम है जो अभी नज़र आ रहा है। और नो डाउट देखिए H D F C bank के ऊपर अगर इस तरीके की खबर आती है तो पूरा बैंकिंग इंडस्ट्री में प्रॉब्लम आपको देखने को मिलती है, इसलिए आज देखिए निफ्टी बैंक भी गिरता हुआ नजर आया। तो ये ज़रूर है इंटरेस्टिंग सी चीज़ें हो रही है। बट ज़रूर देखिए कल हमको SBI के ऊपर नज़र रखनी है, बिकॉज कल SBI अपने आप में देखिए एक्शन में ज़रूर रहेगा। ज़रूर देखिए वो डेटा हो सकता है कि मार्केट आज बंद होने के बाद आए, लेकिन कल एक्शन हमको बड़ी electoral bond कैश में पूरा देखने को मिलेगा। वहाँ पर कुछ भी हमको यहाँ पर एक्शन में कमी देखने को नहीं मिलेगी, तो कल का दिन इंटरेस्टिंग रहेगा। बाकी सीपीआई इन्फ्लेशन का कल डेटा निकल कर आएगा, तो ऑब्वियसली बात है मार्केट्स के लिए तो बहुत ज़्यादा कल का दिन इंपॉर्टेंट है, because उसका जो असर है वो हमको परसों देखने को मिलेगा, क्योंकि जो डेटा है वो ऑब्वियसली बात है वो बाज़ार बंद होने के बाद आते हैं, तो कल का दिन ज़रूर यहाँ पर इंटरेस्टिंग रहेगा। तो फ्रेंड इस वीडियो में इतना ही था। होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा। आपका क्या मानना है यहाँ पर बाज़ार को लेकर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। इस वीडियो में इतना ही था। Thank you friends watching this video.